हमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल हिमाचल आर्टिस्ट बायोग्राफी में तो दोस्तों आज बात करेंगे 12 वर्षिय भाविक बने हिमालियन गौट टैलेंट 2023 के विजेता जी हाँ दोस्तों हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी टैलेंट प्रतियोगिता हिमालियन गौट टैलेंट जो की हिमाचल प्रदेश में 2023 के नए विजेता मात्र बारा वर्षिय मास्टर भाविक बन चुके हैं हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी टैलेंट प्रतियोगिता करीब 6 महीने से जेपी विश्य विदाले वाकना घाट सोलन में चल रहा था जो शनिवार को ग्रेंड फिनाले राउंड के साथ समापत हुआ इसमें बॉलिवुड सितारे आलमगिर खान साइथी माचल के गायक करनेल राना वकई नामी सितारे बतार निर्णायक मौजूद रहे इसमें पूरे प्रदेश से ओडिशन लेने के बाद सेंकडो प्रतिभावियों ने अपने हुनर का जलबावी खेरा गायकों की श्रेणी में विजेता का ताज रामपुर बुशेहर के बारा वर्षिय बाल कलाकार मास्टर भाविक राजा को दिया गया अरसे से इस हुनरबाज ने अपने सुरीले स्वरों से दर्शकों के दिलों में राज किया है प्रतियोगिता के इस ग्रेंट फिन्याले में चाहर राउंड थे इनमें मास्टर भाविक ने बाका मुलक हिमा चल अब दीप जले आना बहुत प्यार करते हैं तुमको छाप ति पीता को अपना अदर्श गुरू मानते हैं पीता डॉक्टर कपिल शर्मा पीचे से एक डॉक्टर है वह चिकित्सक होने के साथ प्रदेश के अगरणी गायक कलाकारों में भी एक है विभिन पुर्शकारों से समानित हो चुके हैं अभी तक मास्टर भाविक राजा इसे प अभुमी वायस के विजेता चुनाव के दुर्वान चुनाव आइकन बुशहर अमबैस्टर नाम से समान राष्टी स्तर के आचार्य विशिष्ट संगीत समान शामिल है इसके लावा पूर मुख्यमत्री जैराम ठाकुर ने भाविक के गीत का विमोचन किया था और उसे ए मुचन के दुरान इसे समानित किया था इतनी चोटी उमर में लगबग चालिस कवर गीत रिकॉर्ड करना भी कोई चोटी सी उपलब्दी नहीं होगी मास्टर भाविक राजा के गीतों को और इनके लाइव शोज को फेस्बुक और यूट्यूब और इंस्टाग्राम के हिमाचल प्रदेश में लोग काफी ज़्यादा वाइरल करते हैं काफी ज़्यादा इनके शोज को पोस्ट की जाती है तो दोस्तों हिमालियन गौट टैलेंट हिमाचल प्रदेश का एक सबसे बड़ा शो है जो की 2013 के वीजेता मास्टर भाविक राजा जीले शिमला के पाने के लिए हमारे योट्यूब चैनल हिमाचल आर्टिस्ट बायोग्राफी को ज़्यादा से ज़्यादा शियर और सब्सक्राइब करें थैंक यू लव यू आल